Hello everyone, welcome back to Parcham. To the point series में हिस्ट्री का नेक्स्ट टॉपिक है Social-Religious Reform. इसके पहले मैंने पार्ट वन डिस्कस किया है, आज हम पार्ट टू पे डिस्कशन करेंगे। अगर पुराना वीडियो आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट बना दी गई है, आप हिस्ट्री की प्लेलिस्ट में जाके बाकी सारे वीडियोस को वहाँ पर देख सकते हैं। इसके पहले मैंने काफ़ी सारे टॉपिक यहाँ पे टू द पॉइंट आपको कवर किए हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसके पहला जो वीडियो था पार्ट वन, वहाँ पर मैंने आप लोगों को तीन रिफॉर्मर के बारे में बताया था। वहाँ पर हमने ज्योतिबा फूले के ऊपर चर्चा की थी, राजा राम मोहन रॉय के ऊपर चर्चा की थी और ईश्वर चंद्र विद्यासागर पर डिस्कशन किया था। टोटल हमको टेन यहाँ पर सोसाइटी, समाज या रिफॉर्मर्स के बारे में डिस्कस करना है, तो बचे हुए सेवन रिफॉर्मर्स आज हम डिस्कस करेंगे। पहले पार्ट में मैंने तीन रिफॉर्मर्स और SSC CGL के वो सारे क्वेश्चन जो पिछले पाँच सालों में पूछे गए हैं और एमटीएस में पूछे गए हैं वो मैंने वहाँ पर कवर कराए थे। तो आज भी हम कई सारे एमसीक्यू देखेंगे, लेकिन पहले हम इन सेवन रिफॉर्मर्स के बारे में या इनके द्वारा बनाई गई सोसाइटी के ऊपर टू द पॉइंट डिस्कशन करेंगे। आप नोट्स खुद से भी बना सकते हैं। इस क्लास की PDF जो है वो हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाएगी, तो आप वेबसाइट से भी PDF ले सकते हैं। अगर आप लोगों ने दस रिफॉर्मर्स पढ़ लिए, इन्होंने क्या-क्या काम किए थे और सारे एमसीक्यू यहाँ पे अटेंड कर लिए, तो आपका एमटीएस और CGL के सारे क्वेश्चन और सारे टॉपिक यहाँ से कवर होते हैं इन दोनों वीडियो से। और अगर सेशन पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना नहीं भूलेंगे। और पहली बार चैनल पे आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन मिल सके। सो स्टार्ट करते हैं पार्ट टू। सबसे पहली बात करेंगे Arya Samaj के बारे में। Arya Samaj जिसके फाउंडर कौन थे? दयानंद सरस्वती जी थे। दयानंद सरस्वती जी आप देख सकते हैं यहाँ पे पिक्चर। इनका काम क्या था? इनका काम था हिंदू धर्म को रिवाइव करना, है ना। लोग जो हिंदू कल्चर को, रिचुअल्स को भूल चुके हैं उन्हें रिवाइव करना। और बहुत सारे लोग जो हैं, क्योंकि मिशनरीज भारत में एंटर हो गई थी, तो बहुत सारे जो हिंदू थे उनको क्रिश्चियन में कन्वर्ट कर दिया गया था। तो यहाँ पर उन्होंने शुद्धि मूवमेंट, मतलब प्योरिफिकेशन मूवमेंट या शुद्धि मूवमेंट की शुरुआत यहाँ पे की थी। इसका मकसद था कि जो हिंदू कन्वर्ट हो गए हैं उनको वापस से हिंदुइज्म में शामिल करना। तो इन्होंने रिवाइव करने की कोशिश की हिंदू धर्म को। अगर हम दयानंद सरस्वती जी के बारे में बात करें तो इनका ओरिजिनल नाम जो था वो मूल शंकर था, और ये क्वेश्चन आपको कई बार एग्जाम में दिखेगा। मूल शंकर इनका एक्चुअल नाम था और ट्वेल्व फेब, बारह फरवरी अठारह सौ चौबीस को गुजरात में इनका जन्म होता है। ठीक है, स्वामी पूर्णानंद, स्वामी पूर्णानंद के द्वारा इन्हें नाम दिया गया था दयानंद सरस्वती। तो दयानंद सरस्वती नाम किसने दिया था? स्वामी पूर्णानंद ने दिया था। और स्वामी विरजानंद ने मथुरा में इन्हें वेदास का ज्ञान दिया था। तो वेदों की शिक्षा मथुरा में इन्हें मिली थी स्वामी विरजानंद से। और उसके बाद इनका एक बहुत ही फेमस स्लोगन है, गो बैक टू वेदास, वेदों की तरफ लौटो। हमें अपने वेदों की तरफ लौटना चाहिए, क्योंकि इनका मानना था कि वेदों में वो सारा ज्ञान है जो इंसान की हर एक समस्या का, हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। ये बात इन्होंने कही थी, इसलिए इन्होंने कहा था गो बैक टू वेदास।
अब अगर हम थोड़ी सी और बात करें स्वामी दयानंद सरस्वती जी के बारे में, तो इन्होंने 1863 में अपनी प्रीचिंग स्टार्ट की थी, मतलब अपने भाषण, अपनी स्पीच, लोगों को ज्ञान देना अबाउट वेदास के बारे में बताना। तो इन्होंने प्रीचिंग करना 1863 में शुरू किया था और इन्होंने कहा था डॉक्ट्रिन ऑफ वन गॉड, मतलब एक ही ईश्वर है, एक ही ईश्वर है। और अगर आप किसी, किसी भी रिचुअल को आप मानते हैं, फॉलो करते हैं, तो आपको उस पर क्वेश्चन करने चाहिए कि ऐसा क्यों है ना, ऐसा क्यों, मतलब कोई मीनिंगलेस अगर रिचुअल है तो उसको फॉलो करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हर चीज़ का एक प्रूफ है, हर चीज़ का एक प्रमाण है और ये बात हमारे वेदास में लिखी हुई है। इन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ वन गॉड पे बात की और आइडियल वर्शिप का, मतलब जो मूर्ति पूजा होती है ना, उसका इन्होंने विरोध किया। इनका कहना था कि एक ही भगवान है, एक ही भगवान है, ठीक है। गो बैक टू वेदास इनका मोटो था। और इन्होंने कहा कि जो अनटचेबिलिटी है, मतलब छुआछूत है, चाइल्ड मैरिज है, है ना, ये सारी बातें कहीं भी वेदास में मेंशन नहीं है, तो ये सारी प्रैक्टिस हमें बैन कर देनी चाहिए, ये सारी प्रैक्टिस हमें नहीं करनी चाहिए, ये बात इन्होंने कही। इन्होंने अपनी जो प्रीचिंग दी, अपनी जो स्पीचेस दी, वो हिंदी भाषा में दी, जिससे लोग ज़्यादा से ज़्यादा उसे समझ सकें। साथ ही साथ स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने ही हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बनाने की बात कही थी। आप देखिएगा, हम 1906 में स्वदेशी मूवमेंट मनाते हैं, हम स्वदेशी मूवमेंट की शुरुआत 1906 में करते हैं, हम स्वराज की बातें करते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने सबसे पहले स्वराज टर्म को यूज़ किया था। First person to use the term Swaraj वो कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती थे। इन्होंने कहा था कि स्वदेशी को अडॉप्ट करो, विदेशी वस्तुओं को बायकॉट करो और नेशनल लैंग्वेज जो है वो हिंदी को बनाओ, ठीक है। इसके अलावा सत्यार्थ प्रकाश इनका बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो सत्यार्थ प्रकाश जो है वो किसका वर्क है? स्वामी दयानंद सरस्वती जी का है। स्वामी दयानंद जी के द्वारा टेंथ अप्रैल 1875 में, 1875 में Arya Samaj की स्थापना की गई थी बॉम्बे में, और बाद में लाहौर इसका हेड ऑफिस बना दिया गया था। पहले बॉम्बे में 1875 में फॉर्मेशन हुआ था, आगे चल के लाहौर जो है इसका हेडक्वार्टर बन गया था। इन्होंने इनके द्वारा, मतलब इनके जो फॉलोअर्स थे उनके द्वारा यहाँ पे आप देखेंगे दयानंद एंग्लो वैदिक, मतलब डीएवी स्कूल का फॉर्मेशन स्टोन रखा गया और पहला स्कूल जो है वो लाहौर में ओपन किया गया था 1886 में, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको याद रखनी है Arya Samaj के बारे में। अगर Arya Samaj में और जानना चाहते हैं तो Arya Samaj का अगर कंट्रीब्यूशन देखेंगे तो इन्होंने Social-Religious Reform किए हैं और एजुकेशन सेक्टर पे बेसिकली फोकस यहाँ पर किया है, ठीक है। इन्होंने कहा है कि make all man Arya, Arya noble and culture, इन्होंने कहा है कृण्वंतो विश्वम आर्यम। ये आर्यन कल्चर को यहाँ पे फॉरगॉटन, मतलब एक चाहते थे कि हिंदू जो कल्चर उसको रिवाइव किया जाए। It wanted to revive the forgotten value of Aryan culture. Aryan culture की जो हमने वैल्यू खो दी है उनको रिवाइव ही करना चाहते थे। तो Arya Samaj के बारे में इतनी बातें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट बात करते हैं रामकृष्ण परमहंस के बारे में। तो रामकृष्ण परमहंस जी का नाम आपने सुना होगा, एक बहुत ही गरीब ब्राह्मण परिवार से ये बिलोंग करते थे।
ठीक है ना। और modern india के ग्रेटेस्ट सेंट, modern india के एक बहुत बड़े संत के रूप में रामकृष्ण परमहंस जी को याद किया जाता है। स्वामी विवेकानंद जी के गुरु, स्वामी विवेकानंद जी के टीचर भी कौन है? रामकृष्ण परमहंस हैं। ये चीफ प्रीस्ट थे कहाँ पर? काली टेम्पल एट दक्षिणेश्वर। तो जो कैलकाटा में आप देखेंगे दक्षिणेश्वर टेम्पल है, काली टेम्पल है, वहाँ पर प्रीस्ट पुजारी हुआ करते थे रामकृष्ण परमहंस, और काफ़ी सारे लोग यहाँ पर उनकी प्रीचिंग को, उनकी बातों को सुनने के लिए यहाँ पर आया करते थे, ठीक है ना। तो आपको याद रखना है कि इनके बचपन का नाम, रामकृष्ण परमहंस के बचपन का नाम क्या था? गदोधर था। और ये किसके गुरु थे? स्वामी विवेकानंद जी के गुरु कौन थे? रामकृष्ण परमहंस थे। इसलिए तो स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा रामकृष्ण मिशन की शुरुआत की गई, क्योंकि हर चीज़ का पीछे का एक लॉजिक होता है ना कि स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की शुरुआत क्यों की। तो रीज़न ये था कि स्वामी विवेकानंद जी के जो गुरु थे, जो टीचर थे, उनका नाम रामकृष्ण परमहंस था। ओके, इतनी बातें ही एग्जाम में रामकृष्ण परमहंस जी के बारे में पूछी गई है, वो सारी बातें यहाँ पे वन लाइनर आपको दिख रही हैं। नेक्स्ट बात करेंगे स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद जी का ओरिजिनल नाम क्या था? नरेंद्र नाथ दत्त। ओरिजिनल नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, नरेंद्र नाथ दत्त जो है वो स्वामी विवेकानंद जी का नाम है, ओरिजिनल नाम है। इनका जन्म ट्वेल्थ जनवरी को होता है, बारह जनवरी को होता है, इसलिए हम ट्वेल्थ जनवरी को यूथ डे, यूथ डे भी हम बारह जनवरी को ही तो मनाते हैं, है ना। स्वामी विवेकानंद जी का जन्मदिन होता है उस दिन। ट्वेल्थ जैन 1863 में कैलकाटा में स्वामी विवेकानंद जी का जन्म एक बड़े संपन्न परिवार में होता है और इनके ओरिजिनल नाम जो है वो नरेंद्र नाथ दत्त होता है। एट द एज ऑफ 18, 18 साल की उम्र में विवेकानंद जी की मुलाकात श्री रामकृष्ण जी से होती है और वो मीटिंग जो होती है वो उनकी लाइफ को एकदम ट्रांसफॉर्म कर देती है। उनकी फीट, मीटिंग जो होती है ये उनकी लाइफ को चेंज कर देती है। जब श्री रामकृष्ण जी की डेथ हो जाती तो उसके बाद स्वामी विवेकानंद जी सन्यासी हो जाते हैं और सन्यासी होने के बाद प्रीच करना शुरू कर देते हैं। जो रामकृष्ण मिश-, अ, रामकृष्ण परमहंस जी के जो मैसेज होते हैं वो लोगों तक पहुंचाने का काम करना स्वामी विवेकानंद कर देते हैं। लेकिन अभी तक इनका नाम क्या है? नरेंद्र नाथ दत्त है, ठीक है। ये वेदांता की फिलॉसफी पे काम करते हैं, ठीक है। He introduce Indian philosophy of Vedanta and yoga. इन्होंने योगा और वेदांता की फिलॉसफी वेस्टर्न वर्ल्ड में पहुंचाने का काम किया। तो सबसे अधिक मात्रा में अगर आप बोलेंगे कि वेस्टर्न वर्ल्ड में योगा का कॉन्सेप्ट देना, फिलॉसफी ऑफ वेदांता बताना, वो काम किसने किया है? स्वामी विवेकानंद ने ही किया है, ठीक है। इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना भी की थी 1897 में, जिसको 1909 में ऑफिशियली रजिस्टर किया गया था। ये आपके फिलैंथ्रोपिक वर्क इंडिया में करते थे, जो परोपकारी सेवाएं देने का काम ये प-, रामकृष्ण मिशन करता है। इन्होंने सेंट्रल मठ वेल्लूर, बेलूर मठ आप लोगों ने सुना होगा, वेल्लूर मठ, है ना। ये क्वेश्चन एग्जाम में भी बन चुका है कि बेलूर मठ कहाँ पर है, तो बेलूर मठ कलकत्ता में है और यही हेडक्वार्टर है रामकृष्ण मिशन का। तो वेल्लूर मठ की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने की थी। साथ ही साथ स्वामी विवेकानंद जी के बारे में एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब ये शिकागो गए थे, है ना, शिकागो गए थे तो इन्होंने अपनी भाषा, अपनी हिंदी भाषा में मतलब अपना भाषण वहां पर दिया था, ठीक है। इंडियन फिलोसफी, हिंदू फिलोसफी के बारे में उन्होंने वहां पर अपनी स्पीच दी थी, parliament of world religion at Chicago. याद हो जाएगा, parliament of world religion Chicago, जो धर्म सम्मेलन हुआ था, जो धर्म विश्व सम्मेलन हुआ था शिकागो में, वहां पर स्वामी विवेकानंद जी गए थे और उन्होंने अपनी स्पीच दी थी जिसमें हिंदू फिलोसफी के बारे में उन्होंने वहां पे बताया था। ये घटना कब की है? तो इलेवेंथ ऑफ सितंबर 1893, 11 सितंबर अठारह सौ तिरानवे को शिकागो में इन्होंने अपना भाषण दिया था। इसलिए अमेरिकन न्यूज़पेपर ने स्वामी विवेकानंद को ऑरेटर बाय डिवाइन राइट से डिस्क्राइब किया है। अब रामकृष्ण परमहंस मिशन की स्थापना कर दी, प्रीचिंग देना शुरू कर दिया, एजुकेशनल रिफॉर्म तो कर ही रहे थे, ब्रदरहुड की भावना कि हम सभी भाई बंधु एक ही हैं, एक ही धर्म को मानने वाले हैं, भगवान एक है, है ना। तो जब ब्रदरहुड की बातें करते हैं तो जब अपनी स्पीच भी शिकागो में देते हैं तो शुरुआत कैसे करते हैं? भाइयों और बहनों से ही वो अपने भाषण की, अपनी स्पीच की शुरुआत करते हैं। तो अभी तक इनका नाम क्या होता है? नरेंद्र नाथ दत्त होता है। बट यहाँ पर एक महाराजा होते हैं, महाराजा खेतरी, और वो उन्हें एडवाइस करते हैं कि आप अपना नाम चेंज कर लो। तब महाराजा खेतरी के द्वारा उनका नाम स्वामी विवेकानंद किया जाता है। अब स्वामी विवेकानंद शिकागो गए हैं और वहां पर अपनी स्पीच दी है। He left for Chicago from Mumbai. तो किस शिप से जाते हैं? तो किस शिप से जाते हैं? तो पेनिनसुला नाम की एक जहाज से ये जाते हैं धर्म सभा में पार्टिसिपेट करने के लिए। ओके है इतनी चीजें। अगली बात करते हैं मार्गरेट नोबल। यहाँ से भी सिस्टर निवेदिता या भगिनी निवेदिता का, निवेदिता का नाम आपने सुना होगा, जो कि स्वामी विवेकानंद जी की शिष्या होती हैं, स्टूडेंट होती हैं। और मैग्रेट नोबल जो है वो एक आयरिश लेडी होती हैं और वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होती हैं स्वामी विवेकानंद से और उनको अपना गुरु बना लेती हैं, तो जिन्हें हम सिस्टर निवेदिता के नाम से जानते हैं। तो सिस्टर निवेदिता का ओरिजिनल नाम और उनकी नेशनलिटी मतलब किस कंट्री से थी वो आपको याद रखना है। रामकृष्ण मिशन के, के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है यहाँ पर, ठीक है। विवेकानंद जी की जो मृत्यु है वो 39 एज में, 39 उम्र में हो जाती है, ठीक है। अगली बात करेंगे यंग बंगाल मूवमेंट के बारे में। Young Bengal movement, young Bengal movement से एक बहुत बड़े लीडर भी जुड़े हुए थे जिनका नाम है ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी भले ही संस्कृत कॉलेज में पढ़ाई कर रहे थे, जब वो संस्कृत कॉलेज कलकत्ता में पढ़ाई कर रहे थे ना, उस समय वो यंग बंगाल मूवमेंट से भी जुड़े हुए थे। इस बात को भी याद रखना है। तो यहाँ पे यंग बंगाल मूवमेंट के बारे में बात करते हैं। यंग बंगाल मूवमेंट की शुरुआत जो है वो किसने की थी? डेरोजियो ने की थी। डेरोजियो जो कि एक एंग्लो इंडियन टीचर थे हिंदू कॉलेज में, उन्होंने यंग बंगाल मूवमेंट की शुरुआत की थी एट द एज ऑफ 17, ठीक है। और ये काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न थे राजा राम मोहन रॉय जी के कंपैरिजन में, एक फ्री थिंकर थे और इसके अलावा एक रैशनलिस्ट थे। इनका कहना था कि जो भी अथॉरिटी है, जो ब्रिटिश ब्रिटिशर्स रूल बनाते हैं, कानून बनाते हैं, जो अथॉरिटी उन पे क्वेश्चन करने का अधिकार है। इन्होंने फ्रीडम के बारे में बात की, इन्होंने प्रेस की फ्रीडम के बारे में बात करी। तो ऐसे कई सारी चीज़ें, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर किससे थे? फ्रेंच रिवोल्यूशन से थे। फ्रांस की क्रांति से काफ़ी ज़्यादा ये प्रभावित थे, इसलिए वो चाहते थे कि भारत में भी उस तरीके से हो और हमें आवाज़ उठाने की, मतलब इंडियंस को आवाज़ उठाने की ज़रूरत है जो भी ब्रिटिशर्स की पॉलिसी है और किस तरीके से ब्रिटिशर्स जो हैं वो एट्रोसिटी, अत्याचार कर रहे हैं इंडियंस पे। ये फर्स्ट नेशनलिस्ट पोएट हैं modern india के, और जो इनकी फिलॉसफी को फॉलो करते थे और जो लोग यंग बंगाल मूवमेंट से जुड़े हुए थे उन्हें दौर्जियों के नाम से जाना, दौर्जियंस के नाम से जाना जाता था, क्योंकि यंग बंगाल मूवमेंट की शुरुआत किसने की थी? दौर्जियों ने की थी, इसलिए इनके जो फॉलोवर्स थे उन्हें दौर्जियंस के नाम से जाना जाता था। एक रेडिकल ग्रुप था बेसिकली ये, ठीक है। इन्होंने फ्रीडम ऑफ प्रेस के बारे में बात की, इन्होंने कहा कि जो ब्रिटिश मतलब जो लेबर है, इंडियन लेबर है, उनको अच्छे तरीके से ट्रीट किया जाना चाहिए, ठीक है ना। इन्होंने जूरी के ट्रायल के बारे में बात करी। इन्होंने कहा कि जो इंडियंस हैं अगर आप उनको रोजगार देते हैं, एम्प्लॉयमेंट देते हैं, तो उनको हायर ग्रेड पे भी अपॉइंट करो, क्योंकि आपको पता है कि इंडियंस को केवल लोअर ग्रेड पे ही नौकरी दी जाती थी गवर्नमेंट सर्विसेज में, ठीक है ना। तो ये सारे काम इन्होंने किए हैं। इनकी एक पुस्तक भी है जो है to India my native land, to India my native land जो है वो दौर्जियो की बुक है। इसमें इन्होंने आ, वो सारी कहानियाँ लिखी हैं जिसके कारण इंडियंस को पेन मिला है बाय द ब्रिटिश रूल, ठीक है। ये सारी बातें आपको याद रखनी है यंग बंगाल मूवमेंट के बारे में। नेक्स्ट बात करेंगे servant of India society. Servant of India society का फॉर्मेशन 1905 में किया गया था, 1905 में। किसने किया था? गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। ये वही गोपाल कृष्ण गोखले जी हैं जो कि महात्मा गांधी जी और मोहम्मद अली जिन्ना के पॉलिटिकल गुरु भी होते हैं। इन्होंने ही सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी। क्यों? ह्यूमन डेवलपमेंट करने के लिए। वो चाहते थे सारे रिलीजियस और एथिकल ग्रुप्स जो हैं वो साथ में आ जाएं और साथ में मिलकर हम नेशन बिल्डिंग का काम, लोगों के अपलिफ्टमेंट का काम, देश के भले का काम यहाँ पे कर सकें। इसलिए सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना जो है वो गोपाल कृष्ण गोखले जी के द्वारा की गई थी 1905 में, 1905 में, ठीक है। अगली बात करते हैं यहाँ पे, अगली यहाँ पे सोसाइटी है थियोसोफिकल सोसाइटी। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना जो है वो 1875 में, 1875 में हुई थी यूएसए में। बाद में जाके मद्रास इसका हेड ऑफिस बन गया था, लेकिन फॉर्मेशन कहाँ हुआ था? 1875 में न्यूयॉर्क यूएसए में इसका फॉर्मेशन हुआ था। और इसका, इस सोसाइटी का फाउंडेशन स्टोन किसने रखा था? Madam madam Blavatsky and colonel Olcott. Madam Blavatsky and colonel Olcott के द्वारा इसकी स्थापना की थी। बाद में जाके एनी बेसेंट भी इस सोसाइटी के साथ जुड़ जाती हैं। ये लोग हिंदू फिलोसफी को प्रमोट करते हैं और काफ़ी ज़्यादा यूरोपियंस जो होते हैं वो भी इन्फ्लुएंस होते हैं इनकी आइडियोलॉजी से। तो काफ़ी सारे यू, यूरोपियन भी जो हैं वो हिंदू फिलोसफी की तरफ अट्रैक्ट होते हैं और इस सोसाइटी को ज्वाइन करते हैं।
ठीक है, अमेरिका में सोसाइटी बनाई गई थी, लेकिन 1882 में इसका हेडक्वार्टर अडियार मतलब मद्रास में भारत में शिफ्ट कर दिया गया था। 1882 में याद रखेंगे अडियार हेडक्वार्टर। ठीक है, ये लोग भी ब्रदरहुड की भावना, ह्यूमैनिटी की भावना के बारे में बात करते थे कि किसी भी व्यक्ति के साथ उसके रेस, सेक्स, कास्ट या कलर को लेकर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए। तो ये सारी बातें ये सोसाइटी के लोग क्या करते थे। ठीक है, एनी बेसेंट जो कि एक आयरिश वीमेन थी, एनी बेसेंट जो कि एक आयरिश वीमेन थी, वो भारत आती है 1893 में, और जिसके कारण ये सोसाइटी का जो मूवमेंट चल रहा था, जो आपका Theosophical society के जो मूवमेंट थे उनको और ज़्यादा स्ट्रेंथ अप करने का काम करती हैं। She become the president of society in 1907 और इस सोसाइटी की अध्यक्षता भी बनती 1907 में। अच्छा, यहाँ पे एनी बेसेंट जी के द्वारा वीमेन अपलिफ्टमेंट का काफ़ी काम किया गया, वीमेन एजुकेशन पे काफ़ी ज़्यादा इन्होंने ध्यान दिया, इसलिए उनके द्वारा सेंट्रल हिंदू कॉलेज बनारस का फाउंडेशन स्टोन रखा गया था 1898 में, और बाद में इसे ही आज हम BHU बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के नाम से भी जानते हैं। ओके, 1916 में इसको ही हम बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं। तो इन्होंने ही फाउंडेशन स्टोन रखा था central Hindu college in Banaras in nineteen, uh, 1898, where both Hindi, uh, Hindu religion and Western scientific subject were taught. तो यहाँ पे हिंदू रिलीजन के बारे में और जो आपका वेस्टर्न, uh, में आपका जो साइंस है, अप्रोच है, रिसर्च है, उसके बारे में भी सिखाया जाता था। तो ये बातें आपको इस सोसाइटी के बारे में याद रखनी है। अंत में बात करते हैं प्रार्थना समाज के बारे में। तो प्रार्थना समाज का फॉर्मेशन कहाँ हुआ था? बॉम्बे में हुआ था। कब? 1876 में, 1876 में। किसने किया था? डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग। ठीक है, the Prarthana Samaj was set up in Bombay by doctor Atmaram Pandurang in 1876। और इनका ऑब्जेक्टिव भी क्या था? सोशल रिफॉर्म करना था और रैशनल वर्शिप इनका ऑब्जेक्टिव था। यहाँ पे दो बड़े लीडर के नाम आपको याद रखने जो कि प्रार्थना समाज से एसोसिएटेड थे। एक तो हो गए आपकी आर सी भंडारकर, आर सी भंडारकर, और दूसरे हैं जस्टिस महादेव गोविंद रनाडे, एम जी रनाडे भी इन्हें कहा जाता है, और इनका एसोसिएशन भी प्रार्थना, प्रार्थना समाज से रहा है। ये लोग जो है वो सोशल रिफॉर्म करना चाहते थे, इसलिए inter caste marriage, inter di-, inter caste dining, widow remarriage, है ना, डिप्रेस्ड क्लास के जो वीमेन्स हैं उनके अपलिफ्टमेंट का काम, उनके एजुकेशन का काम, उनको फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट बनाने के लिए इन लो-, इन लोगों ने काफ़ी प्रयास किए हैं। अगर मैं महादेव गोविंद रानाडे जी के बारे में बात करूं तो इनके प्रयासों से founder of the widow remarriage association, इन्होंने विडो रीमैरिज एसोसिएशन का फॉर्मेशन किया था 1861, 1861 में। ठीक है, और इन्होंने दक्कन एजुकेशन सोसाइटी का भी फॉर्मेशन स्टोन रखा था। इसके अलावा इन्होंने पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना भी एम जी रानाडे ने की थी। तो एम जी रानाडे जी का जब भी नाम आए तो आपको चार बातें याद रखनी है।
पहली बात, प्रार्थना समाज से एसोसिएटेड है। दूसरा, इन्होंने विडो रीमैरिज एसोसिएशन बनाया था 1861 में। इन्होंने दक्कन एजुकेशन सोसाइटी का फॉर्मेशन स्टोन रखा था और पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना की थी। ये चार बातें आपको एम जी रानाडे के बारे में पता होनी चाहिए। तो क्लियर है? तो सारी जो दस हमको रिफॉर्मर्स के बारे में डिस्कस करना था या सोसाइटी के बारे में डिस्कशन करना था, वो मैंने आपको कर लिया है। अब क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं कि कैसे क्वेश्चन एग्जाम में बनेंगे। सो, पहला क्वेश्चन पूछा जाएगा, Who among the following is known as the Martin Luther of India? Bharat का मार्टिन लूथर किसे कहा जाता है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी को मार्टिन लूथर ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। और अगर फादर ऑफ modern india पूछ लिया जाए तो आपको राजा राम मोहन रॉय जी का नाम याद रखना है। ठीक है, इतनी चीजें। अगली बात है, Vivekananda left for Chicago from Mumbai in a ship name. तो किस शिप से गए थे ये? तो आंसर हो जाएगा Peninsula. Okay, option B is the right answer. Who had vigorously advocated for religious education in Indian university? तो कौन यहाँ पर इंडियन यूनिवर्सिटी में रिलीजियस एजुकेशन को एडवोकेट करते थे कि धर्म के बारे में भी, रिलीजियस वैल्यू के बारे में भी एडुकेट करना चाहिए? तो Swami Vivekananda is the right answer, option A. Who was, what was the real name of Dayanand Saraswati? Dayanand Saraswati जो कि Arya Samaj के फाउंडर हैं, उनका ओरिजिनल नाम क्या था? तो Mool Shankar. Option A is the right answer. Who founded the Dev Samaj? Dev Samaj की स्थापना किससे की थी? ये क्वेश्चन हो सकता है बहुत से बच्चों के लिए नया हो, तो इसके बारे में थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं। देव समाज के फाउंडर हैं शिव नारायण अग्निहोत्री। कौन है? शिव नारायण अग्निहोत्री। देव, देव कौन होते हैं? शिव और नारायण देव है ना, तो देव समाज के फाउंडर कौन हो गए? शिव नारायण अग्निहोत्री। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देव समाज एक religious and social reform society थी जिसका फॉर्मेशन सिक्सटीन ऑफ फेब 1887 में किया गया था। अठारह सौ सतासी में इसका फॉर्मेशन किया गया था लाहौर में। कहाँ पर किया गया था? लाहौर में किया गया था। किसने? शिव नारायण अग्निहोत्री जी के द्वारा। और ये भी एक समय पे ब्रह्म समाज के फॉलोवर थे। ठीक है, अब इनकी जो बातें थी, जो आइडियोलॉजी थी, वो आपको एक बुक में मिलेगी जिसका नाम है देवशास्त्र। तो देवशास्त्र में आपको देव समाज की टीचिंग्स के बारे में जानकारी मिलेगी। इन्होंने कहा था कि हम ब्राइब नहीं लेंगे, मतलब जो आप बोलते हैं ना, सरकारी लोग ज़्यादा अच्छे से जानते हैं ब्राइब के बारे में, ठीक है, तो ब्राइब को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इसके अलावा इन्होंने कहा था कि जो टॉक्सिक बिहेवियर होता है या टॉक्सिक जो आपके सब्सटेंस होते हैं उनको हम अवॉइड करेंगे, हम नॉनवेज जो फूड होता है उसको अवॉइड करेंगे, वॉयलेशन हिंसा को अवॉइड करेंगे, अहिंसा के रास्ते पे चलेंगे। तो इनकी जो पूरी की पूरी बातें हैं, टीचिंग्स हैं, किस आइडियोलॉजी पे हमें काम करना है, वो आपको देवशास्त्र में मिलेगा। ओके, और चाइल्ड मैरिज के भी अगेंस्ट थे।
सत्यार्थ प्रकाश ये पुस्तक किसने लिखी है? तो सत्यार्थ प्रकाश मैंने बताया था स्वामी दयानंद सरस्वती की बुक है, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Who organise the Kuka movement? Kuka movement किसने ऑर्गेनाइज किया था? तो यहाँ पे गुरु राम सिंह, गुरु राम सिंह के द्वारा कूका मूवमेंट ऑर्गेनाइज किया गया था। कूका मूवमेंट को नामधारी मूवमेंट भी कहा जाता है। कूका मूवमेंट को हम क्या कहते हैं? नामधारी मूवमेंट भी कहते हैं। कूका मूवमेंट जो है वो कहाँ पर शुरू हुआ था? पंजाब के रीजन में। ब्रिटिशर्स की पॉलिसी के अगेंस्ट पंजाब के रीजन में कूका मूवमेंट शुरू होता है। पहले एक सोशल रिलीजियस मूवमेंट होता है, फिर एक पॉलिटिकल मूवमेंट भी बन जाता है ये 1849 में। और यहाँ पे दो नाम यहाँ पर आपको याद रखने, बेसिकली तीन नाम याद रखने हैं। दो नाम जो कि आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में मूवमेंट से जुड़े हुए थे वो हैं बाबा बालक सिंह और भगवत जवाहरमल। ठीक है, भागवत जवाहरमल, जवाहरमल, भगवत जवाहरमल और बाबा बालक सिंह, ये दो पर्सन है जो कि इस मूवमेंट से जुड़े हुए हैं। और बाद में जाके इस, इस मूवमेंट को और भी ज़्यादा प्रोपोगेट करने का काम और ज़्यादा इसको स्प्रेड करने का काम किसने किया है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर राम सिंह जी के द्वारा। ठीक है ना, गुरु राम सिंह जी के द्वारा जो है इसे स्प्रेड करने का काम किया गया और इन्होंने ही नामधारी सेक्ट की स्थापना की थी। नामधारी सेक्ट कब बना था? ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल 1857 में बना था नामधारी सेक्ट। ओके, इसको आपको याद रखना है। तो नामधारी मूवमेंट भी इसे कहते हैं। The Namdhari were also known as the Kukas, क्योंकि कूका, कूका मतलब उनका जो गुरुवाणी कहने का, बोलने का तरीका था वो बहुत यूनिक था, इसलिए इन्हें कूकास कहा जाता था। ओके, नेक्स्ट है who were the leader of Brahmo Samaj and Adi Brahmo Samaj. जैसा कि आपको पता है कि दो बार स्प्लिट हुई है आपकी ब्रह्मो समाज, है ना। 1866 में जैसा कि मैंने बताया था कि आपकी जो ब्रह्म समाज थी दो, दो पार्ट में टूट गई, एक आदि ब्रह्म समाज और एक ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया। तो ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया को लीड कर रहे थे केशव चंद्र और आदि ब्रह्म समाज को लीड करते थे कौन? देवेंद्र नाथ टैगोर। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा उस हिसाब से आप देखेंगे कि option B is the right answer. Who founded the Theosophical Society in India? तो किसने फॉर्मेशन किया था इसका? तो madam Blavatsky and H S Olcott ने। Option C is the right answer. बाद में जाके एनी बेसेंट भी इससे जुड़ती हैं। चलिए, बहुत ही शानदार सा प्रश्न है। अभी तक जितनी भी बातें हमने सिखाई हैं आपको, जितने भी वीडियो आपने हिस्ट्री के देखे हैं, उन्हीं सारे वीडियो से आपको इसको अरेंज करना है। 1764, आप सभी को पता है कि 1757 और 1764 क्या हुआ था? बैटल ऑफ प्लासी और बैटल ऑफ बक्सर हुआ था। तो पहले का तो चौथा हो गया, ये मैटर क्लोज। 1829 विलियम बेंटिंक के समय राजा राम मोहन रॉय जी के प्रयासों से सती को बैन किया गया था, है ना। तो 1829 में क्या हुआ था? सती बैन हुई थी। 1854 मैंने आपको बताया था वुड डिस्पैच के बारे में, जिसे Magna Carta of Indian education या फिर इंग्लिश एजुकेशन इन इंडिया कहा जाता है। तो ये कब आया था? वुड डिस्पैच आया था 1854 में।
1856, 1856 में क्या हुआ था? विडो रीमैरिज एक्ट पास हुआ था 1856, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, है ना। तो ये आपको बातें याद रखनी है। तो सही आंसर हो जाएगा option number C is the right answer. Okay, next है हु रॉट द बुक बहुविवाह। बहु, बहुविवाह किसने लिखा है? बहुविवाह जो कि पॉलीगैमी के अगेंस्ट होगा, Ishwar Chandra Vidyasagar is the right answer. Option A is the right answer. Who among the following started the newspaper Som Prakash. अब वहां पे वो सत्यार्थ प्रकाश था दयानंद सरस्वती वाला, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सोम प्रकाश के बारे में। तो सोम प्रकाश न्यूज़पेपर किसने शुरू किया था? तो ये न्यूज़पेपर शुरू किया गया था किसके द्वारा? चलिए ईश्वर चंद्र विद्यासागर यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है, option D is the right answer. Som Prakash start किया था ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने 1859 में, लेकिन बाद में जाके इसे पब्लिश और एडिटिंग करने का काम किसने किया था? यहाँ पर आप देखेंगे द्वारकानाथ विद्याभूषण। तो अगर ईश्वर चंद्र विद्यासागर अगर आपको ऑप्शन में नहीं दिखता है इन केस, तो आपको द्वारकानाथ विद्याभूषण पे टिक करना है। Okay, which of the following is not a correctly match. इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, अलीगढ़ मूवमेंट, ये तीनों जो हैं वो रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट है। लेकिन Arya Samaj जो है वो उसका काम क्या था? हिंदू धर्म को रिवाइव करना, रिवाइवल के लिए आए थे ना ये लोग। तो देखिएगा बेसिकली जितने भी आपके रिलीजियस सोशल मूवमेंट हुए हैं ना, वो आपके दो कैटेगरी में डिवाइडेड हैं। एक होते हैं आपके रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट जैसे कि ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, अलीगढ़ मूवमेंट एटसेट्रा, और एक होते हैं रिवाइवलिस्ट मूवमेंट जो कि समाज में जो हमारे लॉज हैं, कानून हैं, जो कि ख़त्म होते जा रहे हैं, जैसे वेदों की ओर लौटो, है ना। तो इसके लिए आपको रिवाइवलिस्ट मूवमेंट हुए थे Arya Samaj और देवबंद मूवमेंट, देवबंद मूवमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा option D. Now next question है, तत्वबोधिनी सभा किसके द्वारा सेटअप की गई थी कलकत्ता में 1839 में? तो तत्वबोधिनी सभा, इसके बारे में मैंने आपको बताया, देवेंद्र नाथ टैगोर ने शुरू की थी। और फिर 1842 में जब देवेंद्र नाथ टैगोर ने ब्रह्म समाज को ज्वाइन कर लिया था तो तत्वबोधिनी सभा को ब्रह्म समाज के साथ मिक्स कर लिया था, मिला लिया था। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगली बात करते हैं लोकहितवादी के नाम से किसे जाना जाता है। लोकहितवादी, लोकहितवादी हम गोपाल हरि देशमुख को कहते हैं। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लोकहितवादी हम किसे कहते हैं? गोपाल हरि देशमुख को कहते हैं। Option C is the right answer. Who among the following stabilised Mukti Mission in Pune? किसके द्वारा मुक्ति मिशन की स्थापना की गई थी पुणे में? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा रमाबाई, पंडिता रमाबाई के द्वारा मुक्ति मिशन की शुरुआत पुणे में की गई थी। क्या कहानी है देखो, इन्होंने मुक्ति मिशन की शुरुआत जो है पुणे में की थी 1898 में। इनका काम था कि जो विडो है, है ना, जो विडो महिलाएं हैं, पुअर महिलाएं हैं, उनको इनकरेज करना कि वो लिटरेट हों, शिक्षित हों और फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट बने। इसलिए मुक्ति मिशन की शुरुआत पुणे में 1898 में पंडिता रमाबाई के द्वारा की गई थी। अच्छा क्वेश्चन है, option A is the right answer. ठीक है, सो आई थिंक आप लोगों को पूरे के पूरे 10 मूवमेंट जो मुझे आपको बताने थे टू द पॉइंट वो बता दिए हैं।
अगर आपके पास कम समय है और आप बिल्कुल स्कोर अच्छा करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन ना छूटे, तो आप ये दोनों वीडियो देख लीजिएगा, इस टॉपिक से आपका कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा, क्योंकि मैंने काफ़ी सारे एमसीक्यू यहाँ पे कवर करा दिए हैं जो एग्जाम से पूछे जाते हैं और बार-बार रिपीटेडली पूछे गए हैं। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ नए टॉपिक के साथ। टू द पॉइंट डिस्कशन हम करेंगे। अगर वीडियो पसंद आता है तो फ्रेंड्स के साथ शेयर करना नहीं भूलेंगे, जिससे हम इस सीरीज को कंटिन्यू एटलीस्ट कर सकें। ओके, आप लोगों का सपोर्ट इसमें बहुत मैटर करता है। So take care and bye bye.